Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है। चैप्टर 8 की स्टडी मैं पहले ही करवा चुका हूँ। एक्चुअली उसका काफ़ी कमेंट आ रहा था, इसीलिए मैंने उसको पहले कर दिया और चैप्टर 7 बीच में बाकी रह गया है तो इसको कंप्लीट कर देते हैं। तो ये चैप्टर का नाम दिया हुआ है TambeKiKhadan से पत्र। तो यहाँ पे एक बच्चा है जो अपनी बहन को एक पत्र लिखता है जिसमें तांबे के बारे में स्पेशली बतलाया गया है, उस, वो किस प्रकार से प्राप्त होता है और उसका क्या यूज है, इसके बारे में बतलाया गया है। तो तांबे का उपयोग ज़्यादातर बिजली उपकरणों में होता है और कुछ बर्तन भी इसका उपयोग होता है। आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है कान्हा, मध्य प्रदेश, दिनांक 20 मई, और इसको आगे कुछ लिखा नहीं गया है। और कान्हा जगह का नाम है। प्रिय बहन दिव्या, ये अपनी बहन को, ये जो बच्चा जो है अपनी बहन को यह पत्र लिखता है और इस पत्र में वह तांबे के बारे में कई सारी चीज़ें बतलाता है। तो यहाँ पे जैसे दिया हुआ है, प्रिय बहन दिव्या, कल हमें मध्य प्रदेश के कान्हा किसली के राष्ट्रीय अभयारण्य में बाघ, हिरन, चीतल और बारहसिंघों को बहुत निकट से देखने का अवसर मिला। इतने पास से इन्हें देखने में हमें बहुत आनंद आया। कान्हा किसली, वहाँ पे एक अभयारण्य है। अभयारण्य का मतलब होता है बहुत बड़ा एक चिड़ियाघर समझ लीजिए, उससे कई गुना बड़ा होता है। वहाँ पे ओरिजिनल जंगल होते हुए वहाँ उसी परिवेश को बनाया जाता है जैसे कि कोई जानवर जंगल में रहता है, उसी तरह से वो वहाँ भी रह सकता है आराम से। लेकिन वहाँ पे किसी को शिकार करने का छूट नहीं होता है, जानवरों को मारने का छूट नहीं होता है। वहाँ पे सिर्फ लोग घूमने के लिए जाते हैं और उन जानवरों को काफ़ी नज़दीक से देखते हैं। तो यह लड़का जो है बतला रहा है कि हमने भी उसे काफ़ी नज़दीक से देखा, इन सारे खतरनाक जानवरों को, जंगली जानवरों को, और इसे पास से देखने में काफ़ी आनंद आया क्योंकि खुले में तो ऐसे इसे देखना मुमकिन नहीं है। ये बात कल के लिए उसने बतलाया, लेकिन आज के बारे में बतला रहा है कि आज हम मंजलखंड ताम्र परियोजना की TambeKiKhadan देखने गए। यहाँ हमने देखा कि किस प्रकार पत्थर तोड़कर और उसे पीसकर तांबा निकाला जाता है। और आज वो तांबे के खदान को देखने के लिए गया था, तो उसी के बारे में बतला रहा है कि तांबे किस तरह से निकाले जाते हैं, पत्थर तोड़कर निकाले जाते हैं और उसको पीस कर निकाले जाते हैं। तो उसको हमने देखा। तुम यह तो जानती ही हो कि तांबा इस्पात से भी कीमती धातु है। तांबा बिजली का सबसे अच्छा सुचालक है। जैसे कि यहाँ पे बतला रहा है कि तांबा इस्पात से अधिक कीमती है, मतलब आयरन का जो सामान होता है या आयरन जो होता है लोहा, उससे ज़्यादा कीमती होता है। और तांबा बिजली का अच्छा सुचालक होता है, मतलब बिजली उस पर अच्छी तरह से काम करती है, एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र होती है। यही कारण है कि विद्युत उत्पादन केंद्रों, जनरेटरों, टेलीफोन और मोटरों के तारों आदि सभी तरह की बिजली की मशीनों में तांबे का प्रयोग होता है। इसका महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि उसमें जंग नहीं लगता। तो अधिकतर बिजली की चीज़ों में जहाँ भी बिजली का सामान होता है वहाँ तांबा का प्रयोग होता है, इसीलिए दिन ब दिन तांबे का कीमत भी काफ़ी बढ़ते जा रहा है। और यह एक महत्वपूर्ण धातु इसलिए भी बन जाता है क्योंकि इसमें जंग नहीं लगता है।
यहाँ हमें बताया गया कि पृथ्वी की खनिज संपदा का पता लगाने के लिए भूविज्ञानी बड़े ध्यानपूर्वक चट्टानों का अध्ययन करते हैं। जमीन की सतह में छेद करके या बर्मा चलाकर भीतर छिपी खनिज संपदा का पता लगाने की चेष्टा की जाती है। विमानों की सहायता से भी भू सर्वेक्षण किया जाता है। ऐसे सर्वेक्षणों ने हमारे देश में तांबा जैसे खनिजों के संभावित विशाल भंडारों को खोज निकालने में सहायता की है। सबसे पहले पृथ्वी में खनिज संपदा कहाँ पे कौन सा क्या चीज़ छुपा हुआ है उसके बारे में अध्ययन किया जाता है। उसको अध्ययन करने के लिए भूविज्ञानी मतलब ऐसे वैज्ञानिक जो छुपे हुए चीज़ों को पता लगाते हैं, धरती में क्या चीज़ें छुपे हुए हैं, तो उन लोग चट्टानों का काफ़ी ध्यानपूर्वक उसका अध्ययन करते हैं। यदि चट्टानों में कुछ भी अंश मिलता है तांबे का, लोहे का, तो उससे पता लगाया जाता है कि यहाँ पे नीचे में इसका इस्पात या फिर तांबा या और कुछ जो है इसके नीचे में हो सकता है। पत्थरों के अध्ययन के अलावा ज़मीन पे छेद किया जाता है। ज़मीन पे छेद किया जाता है और उसमें छेद के अंदर कुछ पाइप वगैरह उस तरह का चीज़ें डाला जाता है नीचे तक और उस पर कैमरा लगाया जाता है। उससे देखा जाता है कि अंदर में क्या चीज़ें हैं या फिर अंदर से चट्टानें निकाली जाती है, उसको अध्ययन किया जाता है, उससे भी पता लगाया जाता है। विमानों की सहायता से भी भू सर्वेक्षण किया जाता है। विमान से भी भू सर्वेक्षण किया जाता है, ज़मीन का सर्वेक्षण किया जाता है और पता लगाया जाता है कि किस जगह में क्या चीज़ छुपा हुआ है। इसके बारे में यहाँ पे कुछ डिटेल नहीं दिया हुआ है कि कैसे पता किया जाता है। और ऐसे सर्वेक्षण से संभावित जगह पे जहाँ ऐसे संभावना हो कि इस जगह में तांबा या कुछ और निकल सकता है, तो ऐसे जगहों में इन सब चीज़ों की मदद से खोज कर निकाला जाता है। जब हम TambeKiKhadan के निकट पहुँचे तब चांदनी रात हो चुकी थी, हल्की हल्की ठिठुरन भी थी। खदान के निकट दिवाली से भी बढ़कर जगमग रोशनी हो रही थी। वहाँ के मैदानों और गड्ढों में बहुत से लोग बड़े बड़े बूट पहने और हेलमेट लगाए अपना अपना काम कर रहे थे। तो वहाँ ये बच्चा जो है वहाँ देखने के लिए गया हुआ था, तो जिस प्रकार से उसे दिखाई पड़ा उसी प्रकार से इसने यहाँ पे विस्तार किया हुआ है कि वहाँ पे पहुँचने के बाद रात हो चुकी थी और चांदनी रात थी, वहाँ पे थोड़ी ठंड भी थी, लेकिन वहाँ काफ़ी रोशनी थी। वहाँ पे बड़े बड़े लाइट लगे हुए थे और वहाँ जो गड्ढे थे उसमें बहुत सारे लोग काम कर रहे थे। पैरों में लंबे लंबे बूट जो होते हैं उसको पहन के और हेलमेट पहन के, ये सारी चीज़ें सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है। अचानक एक भयंकर आवाज़ ने हमें डरा दिया। वहाँ खड़े एक इंजीनियर ने बताया, डरिए नहीं, यह डंपर है। इसमें एक ट्रक से साढ़े आठ गुना माल भरा जाता है। हमने देखा कि डंपर एक बड़ी चट्टान के किनारे आकर खड़ा हो गया। उसके पास एक बहुत बड़ी क्रेन खड़ी थी। इसके एक किनारे पर मशीनी बेलचा लगा हुआ था। क्रेन के घूमने पर यह बेलचा स्वतः ही मलबा भरने लगता है। डंपर में यह सुविधा रहती है कि इससे माल उतारने के लिए मजदूर नहीं लगाने पड़ते। इसके पीछे के भाग को तिरछा कर दिया जाता है और सारा माल अपने आप नीचे आ जाता है। वहाँ उन लोग देखने जो गए थे और अचानक से उन लोगों को एक भयंकर आवाज़ सुनाई देता है। तो वहाँ के एक इंजीनियर बतलाता है कि डरने की कोई बात नहीं है, यह डंपर है। मतलब डंप मतलब होता है गिराना।
तो डंपर एक गाड़ी होता है ट्रक के बराबर का, लेकिन यह बड़े-बड़े खानों में ही उपयोग किया जाता है। जैसे कि हम लोग जहाँ पे रहते हैं झारखंड में, यहाँ पे कोयले का खदान होता है, तो यहाँ भी काफ़ी सारे डंपर यूज होते हैं और वो हमेशा ही वर्क करते रहते हैं। उसमें माल भरने के लिए एक बड़ी क्रेन होती है वहाँ पे, और क्रेन में बहुत बड़ा सा एक बेलचा लगा होता है, मशीनी बेलचा, जो कि वह उठा उठा के उसको भर देता है और फिर वो जहाँ ले जाने का रहता है वो वहाँ पहुँचा देता है। इस तरह से होता है। और उसमें माल उतारने के लिए किसी मजदूर को लगना नहीं पड़ता है, उसका जो डाला होता है वो थोड़ा सा ऊपर हो जाता है और तिरछा हो जाता है, और तिरछा होने के बाद जो है अपने आप उसका जो भी माल रहता है वो नीचे गिर जाता है। इसके बाद हमें ब्लास्ट होल ड्रिल दिखाई गई। इसके बारे में हमें बताया गया कि इस मशीन के बिजली से चलाने वाले बर्मों की सहायता से ज़मीन में 15 मीटर गहरे छेद कर लिए जाते हैं, फिर उन छेदों को बारूद से भर दिया जाता है जिसे डायनामाइट कहते हैं। इसके आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल थे, जिनके नाम पर नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। यहाँ पे इस व्यक्ति का पिक्चर दिया हुआ है, इसी का नाम है अल्फ्रेड नोबेल डायनामाइट का आविष्कारक। डायनामाइट एक बारूद होता है, यह एक खतरनाक बारूद होता है। इसको पत्थर तोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है। वहाँ पे पत्थरों में तांबा जो मिक्स रहता है तो उसी पत्थरों को तोड़ने के लिए इस बारूद का उपयोग किया जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, ब्लास्ट हॉल ड्रिल, मतलब ब्लास्ट करने के लिए जो हॉल बनाया जाता है उसी को ब्लास्ट हॉल ड्रिल कहा जाता है। वो ड्रिल करके छेदा किया जाता है और यह ज़मीन से 15 मीटर गहरा छेदा कर सकता है और उसके अंदर बारूद भर दिया जाता है। फिर एक पलीता लगा दिया जाता है। यहाँ पे जैसे बतलाया है, पलीता लगाकर बारूद का विस्फोट किया जाता है। पलीता लगाकर वो काफ़ी दूर ले जाया जाता है और वो पलीता करंट दिया जाता है, उसमें करंट देने से वो डायनामाइट फट जाता है। यहाँ पे जैसे बतलाया जा रहा है, इसमें ज़मीन और चट्टान फट जाती है। इस विस्फोट के कारण वहाँ पत्थरों अर्थात ताम्र अयस्क का मलबा इकट्ठा हो जाता है, जिसे डंपर भर कर ले जाते हैं। वो डायनामाइट फटने के बाद वो चट्टान टुकड़े टुकड़े में बदल जाता है। उसके बाद वही ताम्र अयस्क कहलाता है। ताम्र अयस्क मतलब जिस पत्थर के टुकड़े में ताम्र तांबा मिला हुआ उसको ताम्र अयस्क कहा जाता है। तो उसी को उठा उठाकर डंपर जो गाड़ी होता है वो उठाकर ले जाता है और फिर उसको फ्रेश किया जाता है। इसके बाद क्रेशर प्लांट में पत्थरों को पीसा जाता है और सीमेंट के गारे की सी शक्ल प्रदान की जाती है। इस प्रक्रिया के बाद ही तांबा मिट्टी से अलग हो पाता है। इस मिट्टी में केवल 2% ही तांबा होता है। डंपर जो मलबा ले जाता है वो क्रेशर प्लांट, क्रेशर मतलब पिसाई होने वाला प्लांट में ले जाता है और उन पत्थरों को पीसा जाता है। सीमेंट सी शक्ल मतलब सीमेंट सा एकदम बारीक सा पीसा जाता है और इसी प्रक्रिया से वह मिट्टी से अलग हो पाता है। उसमें बहुत कम ताम्र होता है, तांबा होता है, मात्र 2% होता है, लेकिन उसी को मेहनत करके निकाला जाता है, तभी ताम्र हमको मिल सकता है, हम लोग उपयोग कर सकते हैं।
यहाँ हमें यह भी बताया गया कि भारत में तांबे की प्रमुख खानें राजस्थान के खेतड़ी, कोलिहन, चांदीमारी और दरीब में, बिहार के सिंहभूम, राखा, मौसाबनी, घाटशिला, धोबनी, बेदिया, कई सारे नाम यहाँ पे दिए गए हैं। हजारीबाग में ये बिहार में बतलाया जा रहा है, जबकि ये सब झारखंड में अब आ चुका है। ये पहले की बातें होंगी, इसीलिए यहाँ बिहार लिखा हुआ है। आंध्र प्रदेश के अग्निगुंडला और अनंतपुर क्षेत्र में तथा कर्नाटक के हसन और चित्रदुर्ग क्षेत्र में है। आंध्र प्रदेश दूसरा राज्य है, वहाँ पे ये दो जगहों में बतलाया जा रहा है, और कर्नाटक भी एक दूसरा राज्य है, वहाँ के ये दो जगह बतलाए गए हैं। इन सारे जगहों में तांबे के खान प्रमुख रूप से मिलते हैं। विश्व में सबसे अधिक तांबा संयुक्त राज्य अमेरिका में, विशेषकर वहाँ के मिशिगन, एरिजोना और उटाह राज्यों में पाया जाता है। इसके बाद चिली, जाम्बिया, जायरे, सोवियत रूस, स्पेन और मैक्सिको में भी प्रचुर मात्रा में तांबा उत्पन्न किया जाता है। यहाँ पे दुनिया की बातें बतला रहा है। यहाँ हमारे देश में जो स्टेट, अलग-अलग स्टेट में जो तांबा मिलता है उसके बारे में बतलाया जा रहा है। ये इंडिया की बातें हैं और यहाँ पे पूरी दुनिया भर की बातें हैं, अलग-अलग देशों के बारे में बताया जा रहा है, जिसमें से अमेरिका सबसे अधिक तांबा उत्पन्न करता है, जिसमें से वहाँ पे मिशिगन, एरिजोना और उटा ये सब राज्य में सबसे अधिक मिलता है। और ये सब अलग-अलग देश के नाम दिए गए हैं। चिली एक अलग देश है, जाम्बिया, जायरे, सोवियत रूस, सोवियत रूस रूस को ही बोला जाता है जिसे रसिया बोला जाता है इंग्लिश में, स्पेन है, मैक्सिको, ये सभी देश प्रचुर मात्रा में तांबा उत्पन्न करते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर की जानकारी खत्म हो गया है। यहाँ पे पत्र का अंतिम लाइन लिखा गया है, आशा है मेरे पत्र से तुम्हें तांबे के बारे में पर्याप्त जानकारी मिल गई होगी। कल की यात्रा का वर्णन अगले पत्र में करूंगा। अब कल उस वह क्या देखने के लिए जाएगा उसके बारे में फिर लिखेगा। तुम्हारा शुभचिंतक संजय। तो उस लड़का का नाम संजय था और उसकी बहन उसका नाम दिव्या था। और कान्हा नामक जगह से लिखा गया है यह पत्र, जो कि मध्य प्रदेश में है। अब यहाँ पे नंबर वन में यहाँ पे सबसे पहले शब्दार्थ और टिप्पणियाँ दिया हुआ है, आप इसको एक से दो बार ज़रूर पढ़ें, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है ये। और इसके बाद यहाँ पे इस चैप्टर का क्वेश्चंस दिया हुआ है जो मुख्य क्वेश्चन है, और क्वेश्चन नंबर थ्री जहाँ पे टिक करने के लिए कहा गया है, सही या गलत का टिक लगाना है। क्वेश्चन नंबर फोर भाषा अध्ययन व्याकरण से यह क्वेश्चन दिया हुआ है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आइए मैं आप लोगों को उसका आंसर बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर सेवन का क्वेश्चन आंसर। यह पत्र किसने किसको कहाँ से लिखा है? यह पत्र संजय ने अपनी बहन दिव्या को कान्हा मध्य प्रदेश से लिखा है। तांबा हमारे क्या-क्या काम आता है? तांबा बिजली का सबसे अच्छा सुचालक है, इसलिए इसका प्रयोग विद्युत उत्पादन केंद्रों, जनरेटरों, टेलीफोन और मोटरों के तारों आदि सभी तरह की बिजली की मशीनों में होता है।
भूविज्ञानी पृथ्वी में खनिज संपदा का पता कैसे लगाते हैं? भूविज्ञानी पृथ्वी में खनिज संपदा का पता लगाने के लिए बड़े ध्यानपूर्वक चट्टानों का अध्ययन करते हैं। जमीन की सतह में छेद करके या बर्मा चलाकर खनिज संपदा का पता लगाया जाता है। विमानों की सहायता से भी भू सर्वेक्षण किया जाता है। TambeKiKhadan के निकट का दृश्य कैसा था, अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। रात्रि में TambeKiKhadan के निकट का दृश्य दिवाली से भी बढ़कर जगमग रोशनी कर रही थी। वहाँ मैदानों और गड्ढों में बहुत से लोग बड़े-बड़े बूट पहने और हेलमेट लगाए अपना-अपना काम कर रहे थे। डंपर की क्या विशेषता है, यह क्या काम आता है? डंपर में ट्रक की अपेक्षा साढ़े आठ गुना माल भरा जाता है। इसमें यह सुविधा होती है कि इससे माल उतारने के लिए मजदूर नहीं लगाने पड़ते। इसके पीछे का भाग तिरछा कर दिया जाता है और सारा माल अपने आप नीचे आ जाता है। यह विस्फोट मलबा को क्रेशर प्लांट तक ले जाता है। ब्लास्ट हॉल ड्रिल किस प्रकार कार्य करती है? ब्लास्ट हॉल ड्रिल एक छेद करने वाली मशीन है। इस मशीन के बिजली से चलने वाले वर्मों की सहायता से ज़मीन में पंद्रह मीटर छेद की जाती है। इन छेदों में बारूद भरकर ब्लास्ट किया जाता है। भारत में तांबे की खानें कहाँ कहाँ हैं? भारत में तांबे की प्रमुख खानें राजस्थान की खेतड़ी, कोलिहन, चांदमारी और दरीब में, बिहार के सिंहभूम, राखा, हजारीबाग आदि क्षेत्रों में, आंध्र प्रदेश के अग्निगुंडला और अनंतपुर तथा कर्नाटक के हसन और चित्रदुर्ग क्षेत्रों में है। विश्व में सर्वाधिक तांबा कहाँ पाया जाता है? विश्व में सर्वाधिक तांबा संयुक्त राज्य अमेरिका में, विशेषकर मिशिगन, एरिजोना और उटाह राज्यों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, जहाँ पे सही गलत का निशान करने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे उसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, यहाँ पे सही गलत का निशान लगाया हुआ है। आप अपने बुक से क्वेश्चन देखकर वहाँ पे टिक लगा सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इसी तरह का कई सारे चैप्टर्स के कई सारे वीडियोज़ और अलग-अलग सब्जेक्ट्स के वीडियोज़ हमारे चैनल में आते रहते हैं। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।